नमस्का दोस्तो आज कॉंग्रेस कारे समीती की बैठक भारतिय राश्ट्रिय कॉंग्रेस के प्रांगण में संपन हुई कॉंग्रेस कारे समीती के सभी सदस्यों ने एक सहमती और एक स्वर्ष से शिरी राहूल गांधी जी को कॉंग्रेस का अधक्ष बने रहने मारक दर्शन करने नेत्रितव करने का आग्रह किया कॉंग्रेस कारे समीती के सदस्यों ने शिरी राहूल गांधी जी से अनुरोद किया कि आज मौजूदा सरकार जिस प्रकार से समीधानिक प्रावधानों पर नागरिकों के अधिकारों पर संस्थाओं पर एक संथिक तरीके से अकर्मन और अतिकर्मन कर रही है ऐसे मुश्किल वक्त में देश को एक मजबूत विपक्ष का मारक दर्शन देने के लिए और कॉंग्रेस पार्टी को नेत्रितव देने के लिए शिरी राहूल गांधी ही सबसे उप्यूक्त व्यक्ती है शिरी राहूल गांधी जी ने सब कॉंग्रेस कारे समीती और कॉंग्रेस कारेकरताओं का धन्यवाद करते हुए ये कहा कि वो कॉंग्रेस के कारेकरताओं के साथ कंधे से कंधा मिला कर एक जुम्मेवार विपक्षी नेता के तौर पर लोहा लेते रहेंगे इसके लिए वो कटी बद भी है और कर्तवय बद भी प्रन्तु उन्हों ने अपना इस्तीफा वापिस लेने से इंकार कर दिया और कॉंग्रेस कारे समीती से अनुरोद किया कि कारे समीती के सदस्यों के साथ साथ परदेश कॉंग्रेस कमेटी के अध्यक्ष गणों, विदायक दल के नेता गणों, लोकसभा और राज्यसभा के सांसत गणों, अखिल भारतिय कॉंग्रेस कमेटी के सचिव गणों उनसे भी एक ब्रॉडर कंसल्टेशन की जाए ताकि एक वाइडर कंसल्टेशन के बाद एकमत राय दुबारा से कॉंग्रेस कारे समीती के स्मक्ष आए कॉंग्रेस कारे समीती ने पाँच सब ग्रूप्स बना कर देश के अलग-अलग हिस्सों से आई कॉंग्रेस अध्यक्षों, सांसत गणों, अखिल भारतिये कॉंग्रेस कमेटी के सचिव गणों, विदायक दल के नेता उन सब से मंत्रना की है और कुछ मंत्रना अभी भी चल रही है ये पांचो सब कमेटियां जो कॉंग्रेस कारे समीती की हैं अपनी रिपोर्ट तयार करके आज रात को ही आठ बजे कॉंग्रेस कारे समीती के समक्ष पेश करेंगे क्योंकि रहुल गांदी जी कॉंग्रेस नेताओं और कारे समीती का इमानना है के असमंजस की जो ये स्थिती बनी है इसका आज निवारन अवश्य हो जाए और इसलिए कॉंग्रेस कारे समीती की अगली बैठक आज शाम को आठ बजे बुलाई गई है तो पुट इवरी बीफ्ली इन इंग्छिश फ्रेंदी अ में अटी व श्याम झांटी व था कॉंग्टी व ये अधि टोडेस पूंग्रेस अथिए ले प्रिश्य हो जाए इंदे लिए इंदी इंद गांटी ट्रुट्ट इंद ये व लेज़टी बनी बनी बैठक अश्मे तो कन्या कुमारी दो पॉर बंदर तो तिरिपुरा. Congress Working Committee members also emphasize upon Shri Rahul Gandhi that currently the BJP government is subjugating the Constitution, suppressing the voice of Dysand, is deriding the democratic process and democracy per se is in danger on account of the overwhelming majority that they enjoy and refuse to listen to voice of people of India. And in such a situation, the voice of a strong opposition needs to be heard and that is Shri Rahul Gandhi. Shri Rahul Gandhi thanked the members of the Congress Working Committee for their confidence. He also thanked Congress workers across the country for their wishes and confidence, but said that his decision to withdraw, to not withdraw his resignation is final. He also said that he will continue to work with full force along with Congress leaders and workers to take on the might of this government. Congress Working Committee accordingly divided itself into five groups. Congress Working Committee decided that a wider consultation is required as wished by Congress President Shri Rahul Gandhi with the leaders of the CLP, with the President of the State Congress Party, with AICC secretaries, with Lok Sabha and Rajya Sabha MPs, so that a comprehensive view on the next president comes forward in a democratic fashion. Those five groups have met today. Some are still meeting. A second meeting of the Congress Working Committee has been called today itself at 8 o'clock where the reports of the subgroups after consultation with these leaders in order to ensure assimilation of the thought process of the entire country will be presented to the Congress Working Committee so that a decision on the new president or an interim president or another arrangement could be taken. Any questions, you are welcome to ask. Sir, in this context, my future and Gandhi's recuse that they want to be part of the process, so what is the idea of logic? Because effectively, they will have to give the support to the new Congress president. It's overwhelming what we have come for us to know from the broad terms of the decision that everybody still wants Rahul Gandhi. Shri Rahul Gandhi and Shrimati Sonia Gandhi both felt that if the democratic process has to prevail and if everybody's view has to be taken, then Shri Rahul Gandhi said, I will like to recuse myself for I have already tendered my resignation to the Congress Working Committee. The former Congress President also felt, Shirmati Sonia Gandhi, that her presence is not required for assimilation of this democratic process so that the democratic process remains transparent and uninfluenced. And that's why both of them decided to recuse. But this was in Hindi, but this was in Hindi. I have heard that I have heard that I have heard that because this was the first one that was the last list because this list was the name of Nauron. So this list was the first list that was the first this list of the knowledge that there was not Gandhi's impact. कॉंग्रेस अधक्ष शिरी राहूल गांधी जी और पूरव कॉंग्रेस अधक्ष वे यूपीय चेरपर्सन शिर्मती सोनिय गांधी का ये मानना था जो राएं उन्होंने कॉंग्रेस वाकिंग कमेटी के स्मक्ष रखी के इस प्रजातांत्रिक प्रक्रिया जिसमें अगले कॉंग्रेस अध्यक्ष का चयन होना है उसमें वो अपनी राए नहीं रखना चाहेंगे ताकि उनकी राए से किसी प्रकार से किसी दूसरे व्यक्ति की राए प्रभावित ना हो जाए और प्रजात अंत्र के उस प्रारूप की अनुपालना करते हुए शिरी राहूल गांधी जी और शिरिमती सोन्या गांधी जी ने अपने आपको इन पांच सब गुरूप से अलग कर लिया और कहा कि अगर हम कोई राय देंगे तो उससे अगले अध्यक्ष के चैन को की प्रक्रिया प्रभावित हो सकती है और इसलिए प्रजातांत्रिक मुल्यों की अनुपालना के अनुरूप उन्होंने अपने आपको इन पांचो सब गुरूप से वापिस कर लिया जी नहीं कॉंग्रेस कारे समीती के पास जब उन्होंने ये कहा कि वो अपने इस्तीफे पर अभी भी अडिक है तो कॉंग्रेस वर्किंग कमेटी ने उनकी राय के अनुरूप एक ब्रॉडर कंसल्टेशन का निरने लिया है आठ बजे जब उन ग्रुप्स की रिपोर्ट आ जाएगी तो कॉंग्रेस कारसमीती दुबारा मिलेगी और नया निरने करेगी आठ बजे शाम को क्या होने वाला है या इन पाँच ग्रुप्स के अंदर क्या मंत्रना चल रही है जिसकी मुझे जानकारी नहीं वो उसके बाद क्या रजल्ट आएगा जैसे ही नतीजा और निरने आएगा मैं आपको बता पाऊंगा मैं अभी कोई hypothetical guesses और इस game के अंदर नहीं उल्चूँगा जब भी कॉंग्रेस का वेनेवर कॉंग्रेस working committee takes any decision on this we shall be happy to inform you चैसा मैंने कहा ये बाकाइदा subgroups हैं पूरब प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंग भी एक subgroup का हिस्सा हैं बाकाइदा उन हर व्यक्ति की राए को लिखा जा रहा है record किया जा रहा है और हर व्यक्ति की राए को कॉंग्रेस कारे समीती के स्मक्ष आठ बजे रख दिया जाएगा धन्यवाद